Hello friend, welcome to my YouTube channel math and GK by Sanjay. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जून महीने के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का पहला पार्ट, जिसमें हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट वीक के करंट अफेयर। और ये वीडियो आपके हर एग्जाम में हेल्पफुल रहेगी, चाहे आपने कोई भी एग्जाम देना हो, एसएससी, रेलवे, एनटीपीसी, डीआरडीओ, बैंक या अदर कोई भी स्टेट एग्जाम देना हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना शुरू से लेकर एंड तक, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए इसी वीडियो में से दो क्वेश्चन होंगे जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर अभी तक आपने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना। टेलीग्राम चैनल का नाम है math and GK by Sanjay. ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ जाकर इसे ज्वाइन कर सकते हो। बाकी मैंने जनवरी से लेकर मई तक की भी करंट अफेयर की कुछ वीडियो बनाई है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी तक आपने अगर मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन में मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, who is the chief of research and analysis wing, यानी कि रा के प्रमुख कौन है? तो आपको इनका नाम याद रखना है, सामंत गोयल रा के प्रमुख हैं और इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है और ये अब अगले साल तक रॉ के प्रमुख बने रहेंगे। अब रॉ के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, रॉ की स्थापना हुई थी 21 सितंबर 1968 को और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। तो आपको याद रखना है रॉ के प्रमुख हैं सामंत कुमार, इनका एक साल के लिए कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2021 के बचे हुए मैचों की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? तो आपको याद रखना है इसकी मेजबानी की जाएगी अब यूएई के द्वारा। और आपको आईपीएल के बारे में कुछ बातें याद रखनी है, इस साल इसका फोर्टीन सीजन है जो कि इंडिया में हो रहा था, लेकिन इंडिया में कोरोना के केसेस बढ़ते जा रहे थे इसलिए इसे बीच में ही रोक दिया गया था। तो अब ये बाकी बचे हुए मैच सितंबर और अक्टूबर में होंगे, जो होंगे यूएई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the director of IB? IB means intelligence bureau. Intelligence bureau के निर्देशक कौन है? तो आपको इनका नाम याद रखना है अरविंद कुमार। इनका भी एक साल के लिए कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम का नया नाम क्या है? तो आपको स्टेडियम का नाम याद रखना है, इस स्टेडियम का नाम चेंज करके रख दिया गया है Balbir Singh senior hockey stadium. Balbir Singh hockey के फेमस खिलाड़ी थे, इनका पिछले साल निधन हो गया था और ये ओलंपिक गेमों में भारत को तीन बार गोल्ड जिताने वाली टीम का हिस्सा भी थे। तो आपको याद रखना है मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर अब कर दिया गया है Balbir Singh senior hockey stadium. Mohali है पंजाब में। अब पंजाब के बारे में इंपॉर्टेंट बात है, पंजाब के सीएम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, यहाँ के गवर्नर है बीपी सिंह बदनौर और पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने स्मार्ट किचन योजना शुरू की? तो आपको याद रखना है इसका आंसर ये शुरू की गई है केरला के द्वारा। इस योजना के तहत महिलाओं को रसोई घर को अपग्रेड करने के लिए लोन दिया जाएगा। अब केरला के बारे में इंपॉर्टेंट बात है, केरला के सीएम है पिनाराई विजयन, जो अभी दूसरी बार केरला के सीएम बने हैं और यहाँ के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। केरला की कैपिटल है त्रिवेंद्रम।
तो आपको याद रखना है स्मार्ट किचन योजना स्टार्ट की गई है केरला के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महिला के द्वारा 26 घंटे में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? तो आपको याद रखना है इनका नाम, इनका नाम है टी सांग यन। ये हांगकांग की रहने वाली है। इन्होंने अभी रिसेंटली 26 घंटे में माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। और माउंट एवरेस्ट की हाइट है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट्टी सिक्स मीटर और यह कहाँ पे है? नेपाल में है और नेपाल में इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड मिल्क डे यानी कि विश्व दुग्ध दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है ये हर साल मनाया जाता है एक जून को। और इस दिन को मनाने का क्या उद्देश्य है? लोगों को जागरूक करना कि दूध के सेवन से क्या-क्या फ़ायदे हैं। यह दिवस एफ ए ओ के द्वारा मनाया जाता है। एफ ए ओ की फुल फॉर्म है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर इटली की कैपिटल रोम में है। और इस साल इसकी थीम क्या रही? आपको थीम भी याद रखनी है। इसकी थीम रही पर्यावरण, पोषण और सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण के साथ साथ डेयरी क्षेत्र में स्थिरता। तो आपको याद रखना है ये दिवस मनाया जाता है हर साल एक जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, star gazing the player in my life पुस्तक के राइटर कौन है? तो आपको इनका नाम याद रखना है, इनका नाम है रवि शास्त्री। ये भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के कोच हैं। तो आपको याद रखना है इनकी एक रिसेंटली किताब लॉन्च हुई है और किताब का नाम है star gazing the player in my life. Next question है, who become new deputy chief of naval staff, यानी कि नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख कौन बने हैं? तो आपको इनका नाम याद रखना है वाइस एडमिरल रवनीत सिंह। आपको नेवी चीफ का नाम भी याद रखना है, नेवी के चीफ हैं एडमिरल करमवीर सिंह। और इंडियन नेवी डे मनाया जाता है चार दिसंबर को। तो आपको ये सारी बातें याद रखनी है इंडियन नेवी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार ने शिक्षा और नौकरियों में मराठाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? तो आपको याद रखना है इसका आंसर दस परसेंट। और महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे और यहाँ के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी और महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते? तो आपको याद रखना है इस चैंपियनशिप में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते? दो। और इस चैंपियनशिप का आयोजन हुआ दिल्ली और दुबई में। तो ये दो गोल्ड मेडल किन दो लोगों ने जीते? तो आपको उनका नाम भी याद रखना है, संजीत, जिन्होंने 91 केजी कैटेगरी में ये गोल्ड मेडल जीता। और दूसरा गोल्ड मेडल किसने जीता? महिला मुक्केबाज पूजा रानी ने, जिन्होंने 75 केजी कैटेगरी में ये गोल्ड मेडल जीता। तो आपको याद रखना है टोटल दो गोल्ड मेडल जीते हैं इस चैंपियनशिप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपको इसका आंसर याद रखना है, इसका आंसर होगा डॉक्टर पैट्रिक अमोथ। ये किनका स्थान लेंगे? इनसे पहले भारत के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन इसके अध्यक्ष थे, लेकिन अब बन गए हैं डॉक्टर पैट्रिक अमोथ। आपको इनकी कंट्री का भी नाम याद रखना है, यह है केनिया के रहने वाले। और डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और जिसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंट्री ने ब्रिक्स फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग को होस्ट किया? तो आपको इसका आंसर याद रखना है, इसका आंसर होगा इंडिया। इंडिया ने इस मीटिंग को वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया था।
ब्रिक्स एक पांच कंट्री का ग्रुप है और ये पांच कंट्री कौन सी हैं? बी से ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। और भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो आपको उनका नाम भी याद रखना है, एस जयशंकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले रैंक पे कौन सी यूनिवर्सिटी रही? तो आपको इस यूनिवर्सिटी का नाम याद रखना है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। इस रैंकिंग में टॉप 500 यूनिवर्सिटी में भारत की दो यूनिवर्सिटी का नाम आया है, तो आपको उन दोनों यूनिवर्सिटी का नाम भी याद रखना है। आईआईएम अहमदाबाद जिसे 415वीं रैंक मिली है, और इसके अलावा भारतीय विज्ञान संस्थान यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जिसको फोर फिफ्टी नाइन्थ रैंक मिली है। तो आपको याद रखना है फर्स्ट रैंक किसको मिला है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है पाँच जून को। इस साल इसकी क्या थीम रही, आपको इस साल की थीम भी याद रखनी है, थीम भी अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। तो 2021 में इन्वायरमेंट डे की थीम रही इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। और पहली बार ये वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब मनाया गया? 1974 में। इसके अलावा आपको एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम याद रखना है, UNEP, United Nation Environment Programme. इसका हेडक्वार्टर अक्सर एग्जाम में पूछते हैं, इसका हेडक्वार्टर है कीनिया की कैपिटल नायरोबी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इजराइल के अगले प्रधानमंत्री कौन होंगे? तो आपको याद रखना है इजराइल के अगले पीएम होंगे नेफ्ताली बेनेट। और ये किनका स्थान लेंगे? बेंजामिन नेतन्याहू का। अभी रिसेंटली इजराइल के राष्ट्रपति भी चेंज हुए हैं, आपको उनका नाम भी याद रखना है। इजराइल के नए राष्ट्रपति हैं इजाक हरजोग। और इजराइल के बारे में इंपॉर्टेंट बात है, जैसे इजराइल की कैपिटल है जेरूसलम और यहाँ की करेंसी है इजरायली शेकल। तो आपको याद रखना है इजराइल के नेक्स्ट पीएम हो गए नफ्ताली बेनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेजों में लड़कियों के लिए 33% आरक्षण देने की घोषणा की है? तो आपको याद रखना है अभी रिसेंटली बिहार की गवर्नमेंट ने लड़कियों को इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में 33% रिजर्वेशन दिया है। बिहार के सीएम है नीतीश कुमार, यहाँ के गवर्नर है फागू चौहान और बिहार की कैपिटल है पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने यौन टेब योजना शुरू की है? तो आपको याद रखना है ये शुरू की है लद्दाख ने। इस योजना के तहत गरीब छात्रों को कोचिंग के लिए 1 लाख रुपए मिलेंगे। इसके अलावा 12,300 विद्यार्थियों को टैबलेट बांटे जाएंगे जिससे वे ऑनलाइन पढ़ाई कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स में भारत की रैंक क्या रही? तो आपको भारत की रैंक याद रखनी है, इस इंडेक्स में भारत की रैंक रही 117। इस साल भारत दो स्थान नीचे फिसलकर एक सौ सतानवे नंबर पे आ गया है। पिछले साल भारत की रैंक थी 115। और आपको याद रखना है इस रैंकिंग में पहले नंबर पे कौन सा देश रहा, तो उसका आंसर होगा स्वीडन और भारत की रैंक रही 117। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है भारतीय वायुसेना के नए डिप्टी प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर होगा एयर मार्शल विवेक राम चौधरी। और वर्तमान में एयरफोर्स के चीफ कौन है? आर के एस भदौरिया, राकेश कुमार सिंह भदौरिया। और इंडियन एयरफोर्स डे मनाया जाता है 8 अक्टूबर को हर साल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है ये मनाया जाता है हर साल 7 जून को।
और आपको इस दिन की थीम भी याद रखनी है। इस साल इसकी थीम रही स्वस्थ कल के लिए आज का सुरक्षित भोजन, safe food today for healthy tomorrow. और आपको याद रखना है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया जाता है सात जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफआईएच के द्वारा जारी की गई विश्व रैंकिंग में भारतीय पुरुष हॉकी टीम की क्या रैंक रही? तो आपको याद रखना है इस रैंकिंग में भारत की रैंक रही फोर्थ। और इस रैंकिंग में कौन से देश की टीम पहले नंबर पर रही? तो आपको याद रखना है बेल्जियम। और एफआईएच की फुल फॉर्म है फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको लोजन स्विट्जरलैंड में। इसी तरह महिलाओं की टीम की बात करें तो पहले नंबर पे रही नीदरलैंड की टीम और इस रैंकिंग में भारतीय टीम की रैंक रही नाइन्थ। तो आपको याद रखना है पुरुषों की बात करें तो पुरुषों की टीम रही फोर्थ नंबर पे और महिलाओं की टीम रही नाइन्थ नंबर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने कोरोना मुक्त ग्राम प्रतियोगिता शुरू की? तो इसका राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार ने गांव में कोरोना के प्रसार को रोकने के लिए ये प्रतियोगिता शुरू की है। तो आपको इस प्रतियोगिता का नाम याद रखना है कोरोना मुक्त गांव प्रतियोगिता। और इस प्रतियोगिता में पहले नंबर पर रहने वाले गांव को 50 लाख का इनाम मिलेगा और दूसरे नंबर पर रहने वाले गांव को 25 लाख और तीसरे नंबर पर रहने वाले गांव को 15 लाख का इनाम मिलेगा। अब महाराष्ट्र की बात है तो महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे, यहाँ के गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी और महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक के सलाहकार के रूप में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा रंजीत सिंह डिसाले। ये भारत के रहने वाले हैं और इन्हें रिसेंटली विश्व बैंक के एडवाइज़र के रूप में नियुक्त किया गया है। अब वर्ल्ड बैंक की बात है तो वर्ल्ड बैंक के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, जैसे इसका हेडक्वार्टर एग्जाम में पूछा जाता है। इसका हेडक्वार्टर है यूएसए की कैपिटल वाशिंगटन डीसी में और वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट हैं डेविड मालपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुप्रति कोचिंग योजना किस राज्य ने शुरू की? तो इसका राइट आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान ने एस सी एस टी छात्रों के लिए ये योजना स्टार्ट की है, जिससे वे एक साल तक मुफ्त कोचिंग की सुविधा ले सकते हैं। अब राजस्थान के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, जैसे राजस्थान के सीएम है अशोक गहलोत, यहाँ के गवर्नर है कलराज मिश्रा और राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, जिसे पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको याद रखना है ये अनुप्रति योजना किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? राजस्थान के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो जून को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो इसका आंसर होगा तेलंगाना, क्योंकि 2 जून 2014 को देश का उनतीसवां राज्य बना था तेलंगाना। और आपको याद रखना है ये किस राज्य से अलग होकर बना था? तो इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश। अब तेलंगाना के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, जैसे यहाँ के सीएम का नाम है चंद्रशेखर राव और तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद। तो आपको याद रखना है 2 जून को स्थापना दिवस होता है तेलंगाना का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सावरकर एक कंटेस्टेड लेगेसी पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको याद रखना है ये पुस्तक लिखी गई है विक्रम संपत के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम राइफल के नए निर्देशक कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा प्रदीप चंद्र नायर और ये असम राइफल के इक्कीसवें महानिदेशक बने हैं। अब असम राइफल के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, जैसे इसकी स्थापना हुई थी 1835 ईस्वी में, तब इसे कछार लेवी के नाम से जाना जाता था और ये भारत का सबसे पुराना पैरामिलिट्री फोर्स है और 1971 में इसका नाम बदल के असम राइफल रख दिया गया और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको शिलोंग में। असम राइफल के बारे में एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि पूर्वोत्तर का प्रहरी और पर्वतीय लोगों का दोस्त किसे कहा जाता है, तो उसका आंसर भी होगा असम राइफल और रिसेंटली इसके महानिदेशक बन गए हैं प्रदीप नायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के द्वारा जारी किए गए सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2020-21 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो इस रैंकिंग में पहले नंबर पर रहा केरला। केरला इस रैंकिंग में पहले स्थान पर पिछले साल भी था और इस साल भी ये पहले नंबर पर रहा और इस रैंकिंग में सबसे लास्ट नंबर पे है बिहार। और ये सूचकांक किसके द्वारा जारी किया गया? नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार के द्वारा और इस साल इसका थर्ड एडिशन था। वहीं केंद्र शासित प्रदेशों की रैंकिंग में पहले नंबर पर रहा चंडीगढ़, उसके बाद दूसरे नंबर पर रहा दिल्ली। अब नीति आयोग के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, जैसे नीति की फुल फॉर्म एग्जाम में पूछते हैं। नीति की फुल फॉर्म है national institute for transforming India और वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और इसके उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार और इसके सीईओ हैं अमिताभ कांत। ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद आपके लिए दो क्वेश्चन है इसी वीडियो में से, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। पहले इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, आरबीआई ने किस बैंक पे 10 करोड़ का जुर्माना लगाया है? तो रिसेंटली आरबीआई ने एचडीएफसी बैंक पे 10 करोड़ का जुर्माना लगाया है। एचडीएफसी बैंक के द्वारा आरबीआई के नियमों का पालन न करने के लिए ये जुर्माना लगाया गया है। एचडीएफसी की फुल फॉर्म है हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन और इसकी टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड your world और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा मुंबई में। अब आरबीआई के बारे में इंपॉर्टेंट बातें, आरबीआई की फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इसकी स्थापना हुई थी 1935 में और इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था 1949 में, यानी कि उन्नीस सौ उनचास में। और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांता दास और आरबीआई का हेडक्वार्टर भी आपको मुंबई में मिलेगा। अब दो क्वेश्चन में से पहला क्वेश्चन है, सतत विकास लक्ष्य इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या रही? आपके सामने ये चार ऑप्शन है। सेकंड क्वेश्चन है, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? ये आपके सामने चार ऑप्शन है। बाकी आपको साथ साथ ये भी बताना है कि इस साल इसकी थीम क्या रही। तो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। बाकी ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताना, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना। अगर अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।